हलो दोस्तों कैसे हैं आप दोस्तों सिक्चा वर्ति जोड़ी कोई भी अपडेट हो मैं आपके पास जरूर लाता हूँ जैसे कि आप देख रहे हैं लोग सिक्चान संचाल है मद्द पिर्देश 18.07.2021 का ये आदेश है दोस्तों यहाँ पर एदि आप बिशय देखेंगे तो उच्च मादमिक सिक्चक पद की प्रवर्दिक चायंग पिर्दिक्चा सूची के अभ्यारतियों को दस्तावे सत्यापन दिनांग 5.07.2021 एवं 16.07.2021 की नश्तियां उपलब्द कराने बावर्द यहाँ पर एदि आप देखेंगे तो दिनांग 5.07.2021 एवं 16.07.2021 को जिन जिला सिक्चा अधिकारी कारेले में उच्च मादमिक सिक्चक पद के अभ्यारतियों द्वारा दस्तावे सत्यापन कराए गया उनकी टूबी एकसेप्टेट टूबी रिजेक्ट एवं टूबी होल की नश्तियां आपके संभाग के जिले में एकतित कर संभाग की समस्त नश्तियां दिनांग 22.07.2021 को अनिवारिये इस कारेले में उपरप्त कराई जाना सुनिच्चित किया जाबे तो दोस्तों जैसे आपको मालू में के लोक शक्चन संजाले मर्देपरदेच जो है आपके जिनके डॉकिमेंट वेरपिकेशन रह गये थे जिनके डॉकिमेंट्स अप्लोड रह गये थे उन्हें फिर से मौकर दिया गया था उनके संभन में यादेज जारी किया गया है और जो भी accepted हुए हैं, rejected हुए हैं, hold हुए हैं उनके सम्मन्द में ये जानकारी मांगी गई है I hope ये आदेश आक्री हो जिसमें ये बता जा रहा है कि आपके document verification का एक और मौका दिया जा रहा है तो आक्री जो मौका था वो 16 जुलाई 2021 को दिया गया था उससे सम्मन्दित और उससे पहले जैसे इसमें लिखा हुगा है 5-7-2021 यानि कि 5 जुलाई 2021 को एक मौका दिया गया था फिर 16 जुलाई 2021 को एक मौका दिया गया अब जो है फाइनली लिष्ट जारी हो जाए जिससे कि आपकी joining हो सके नहीं तो पता पड़े कि इनसान ने documents upload किये और फिर document verification कराया और फिर कुछ रह गए तो फिर से documents upload हुए फिर से document verification कराया और फिर से रह गए तो इनसान इसी में उलच जाएगा साइथ फिर joining जो है यानि कि final list उसमें उतना ही देर होता चला जाएगा तो लोक सिक्चन संचाले मद्यपिर्देश की तरफ से यह finally जो 16.07.2021 है यह आखरी ही मौका होना चाहिए उन लोगों के लिए जोनोंने document verification में भाग नहीं लिया था तो finally वो उनने में ले लिया हो अब आगे और documents upload या document verification की date ना आए सिर्फ आपकी joining की date आए जिससे जल्द से जल्द आपकी joining हो सके तो यह video की सुचना मातर था आपने इसे देखने के लिए इतना समय निकाला उसके लिए दिल से धन्यवाद